लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत आप सबीका न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रियाश शर्मा शर्म जन्म भूमी तीर्थ शेत्र के आजीवन सदस्य राजा बिमलेंद्र मोहन प्रजापत मिश्र रामलला के लिए चांदी का राज सिंहासन बनवाया है सिंहासन का वजन साड़े 9 किलो 500 ग्राम है ट्रस्ट के महामंत्री ने कहा है कि नए मंदर में रामलला इसी सिंहासन पर विराजेंगे अयुद्या विवात का फैसला आने के बाद रामलला के मंदर के लिए दान में भारी बढ़ोत्री हुई है अयुद्या के राज परिवार के सदस्य और श्री राम जन्म भूमी तीर्त शेत्र ट्रस्ट के ट्रस्टी राजा विमलेंद्र मोहन प्रताप मिश्र ने 9 किलो 500 ग्राम वजन का एक राज सिंहासन रामलला के लिए बनवाया है सिंहासन में चौकी के साथ छत्री भी लगाई हुई है यह सिंहासन सुरिदेव की मुखाकृती का है श्री राम जन्म भूमी शेत्र ट्रस्ट के ट्रस्टी विमलेंद्र मोहन प्रताप मिश्र की और से बनवाया गया राज सिंहासन ट्रस्ट के महामंत्री चंपतराय की यह सिंहासन 25 इंच लंबा 15 इंच चौड़ा और 30 इंच उचा है सिंहासन का निर्मान जैपूर के कारीगरों ने दिल्ली में किया है राम लला अपने नए भवन में इसी सिंहासन पर विराजमान होंगे अयोध्या से मौमद आलम की रिपोर्ट आयोध्या राजपरिवार के प्रमुक विमलेंद्र मोहन प्रताप मिश्री जी जो राम जनम हुमी तीर्तक छेत्र के आजीवन सदसे भी है और इनों को ही सड़ से तेकड़ भूमी का हस्तांत्रन किया गया था इनोंने अपने निजी धन से चांदी का एक सिंधासन बनाया यह सिंधासन लगबक 25 इंच लंबा 15 इंच चोड़ा और 30 इंच उचा है इसमें चोकी भी है सूर्य वर्ण्ष का प्रतीक सूर्य देवता का मुखाकरती उसके पीछे अंकित है इसका बज़न साड़े नो किलो है जैपूर के कारिगनों ने दिल्ली में बैठ कर चांदी के सिंधासन को पूरी तरह से तयार किया है भगवान अपने नए भवन में जब आएंगे तो इसी नए चांदी के आसन पर विराजित होंगे देंके राम लला आज 25 से आज स्थाई मंदिर में विराज रहे हैं तो उनके लिए हमने एक सिंधासन बनवाया है इस पर विराज रहे है लगातार खबर खलिए बने रही है न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारिफ प्रदेश